मुलें दोष्टो नमस्कार दोस्तों मैं सागर चेनल में आपका स्वागत है। आप हमारे चेनल के अगर पहली बार देख रहे हैं तो भाईसाव आप हमारे चेनल को जरू सबस्क्राइब कर दीजेगा और बैरा दिजिएगा ताकि आपको विडियो देते रहेंगे आपको वीडियो मिलता रहेगा तो यह पड़ है आप एंसियाटी पटर्ण का नया से लिवचिन हिंदी माध्यम गडित क्लासिक बारे का भाग दो यह प्रस्णावली इसके पहले मैं जो है साथ मलों दोग बता रहा था अब मैं प्रस्णावली साथ मलों तीन में ज अध्यक्स दूसरा है यह साफ्ण टू एक्स कॉस्टी एक्स इसका समाकल dalla क्यों कंई से होगा फिर के लिवच बंहों करते हैं वाला है कि दिया है कोई स्कौाइरks to x to cos x का समाकलन होता नहीं है actually में यह होता ही नहीं है तो यहां क्या करेंगी इसका दूसरा रूप बनाएंगे दूसरा रूप इसका जो है दूसरे रूप में इसको रखेंगे तो आपने जानते होंगे आप high school में पढ़े होंगे पढ़ के आयोंगे, ये cos 2x बराबर होता है, दो सूत्र होता है, एक होता है, ये cos square x minus 1 होता है, होता है न ये, अब हम क्या करेंगे, जब cos 2x बराबर 2 cos square x minus 1 है, तो इसको ऐसे भी तो लिख सकते हैं, minus 1 बराबर cos 2x, cos square x बराबर, ये इसके बराबर ये भी हो जाएगा, अब यहां से ये हो जाएगा, 2 cos square x बराबर, cos 2x बराबर, cos 2x ब्लस 1 हो जाएगा, क्या हो जाएगा, ये 1 इधर आ जाएगा, अब ये हो गया, ये cos square x बराबर, 1 by 2, ये cos 2x ब्लस 1 हो गया, ये कैसे हुआ, पचानतर वाँ या कर पलस हो गया अब इसके जगा जो है इसके जगाँ हम यह चीज रख देंगे क्यों रख सकते नहीं रख देंगे चले रखते हैं ठीक हमने किया कि इसके जगह रख दिया अब यह बटा दो को इस नंबर है यह बगल में इसको ले लेंगे यहां कॉस्ट टू एक्स ठीक प्लस एक बटा दो का यहां भी गुड़ा कर देंगे यह कॉस्ट एक्स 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 आएगा क्या आएगा यहां एक्स नहीं एक बटा दो एक्स आएगा यहां एक्स क्यों आएगा क्या आएगा क्या आएगा क्योंकि वन का गुड़ा होगा तो इसमें वन भाई दू ही होगा यहां हो जाएगा यह सिधा आपका 1dx हो जाएगा ठीक है यानि यह हो जाएगा यह 1 बटा दो cos 2x dx प्लस यह 1dx हो जाएगा क्यों एक बटा दो यहाँ भी आपके गुड़ा हो रहा दोनों में आप आप देखिए cos 2x का formula क्या होता है इसको हम समाकलन करना है आप जानते हैं चलिए हम सुत्र भी बता रहे हैं जब कभी sin AX बराबर क्या सुत्र हो जाएगा AX हो यहाँ A हो X के मलिटिपल में तो इसका समाकलन 1-1 थो होता है 1-1 यह cos AX हो जाएगा ठीक है तो इसका जहाँ देखिए यहाँ पर यह भी क्या होता है यह सुत्र में बता रहा हूँ और उसी प्रकार cos है दूसरा सुत्र में बता रहा हूँ जैसे cos AX है समाकलन dx इसका जो है करना है तो यहाँ भी क्या जगा 1 by A 1 by A sin AX हो जाएगा तो यह उसी प्रकार 2 के जगा है यहाँ पर एक जगा क्या है यहाँ एक जगा 2 है तो 1 by A यह यह दो हो जाएगा यह sin 2X हो जाएगा आए प्लस एक बता 2 यह 1 का समाकलन क्या होगा X हो जाएगा यहाँ और प्लस C जोड़ देंगे इस प्रकार यह solve होगा अब चलते हैं अगला प्रस्ण अगला प्रस्ण क्या है दिये देखिए दिया sin 2X into cos 3X dx इसका समाकलन करना है तो इसको कैसे करेंगे इसको करते है sin 2X cos 3X dx ठीक तो इसको समाकलन कैसे करेंगे यहाँ ध्यान प्रोग देखिए इसका तो यह into में है ठीक है अगर उस तरह से यहाँ करना थोड़ा tough है मगर विचार करते हैं स्वर्पत हम कैसे करेंगे देखिए कोई चीज बिना विचार की नहीं होता है और गणी तो अगर ऐसा भी सह है कि आपको विचारों पर डिपेंड करता है आप जैसे जैसे विचार करेंगे जैसे इसा सुत्र लगाएंगे वह ऐसा लगता जाएगा तो यहाँ देखिए हम क्या करेंगे यहाँ दो से गुड़ा करेंगे और दो से भाग देदें कोई अंदर पढ़ेगा कभी नहीं गड़िद में ऐसा होता है एक बटा दो बगल में लेंगे और यहाँ दो साइन टू यक्स यह कॉस थिर यक्स टी यक्स होगा अगर कोई पूछे कि एक ऐसे क्यों आप गिये हैं ऐसा इसलिए हम किये हैं क्योंकि यहाँ थिर टू यह साइन एक्स इंटू कॉस एक्स टू साइन एक कॉस बी का फार्मूला अगर आपको याद है तो उस फॉर्म में इसको हम दूसके रूप में चेंज कर सकते हैं आप पढ़े होंगे सुत्र या नहीं जानते हों तो जान लिजी टू साइन एक कॉस एक का सुत्र क्या होता है साइन ए प्लस बी और होता है साइन ए प्लस बी और होता है प्लस यहाँ माइनस क्या होता है माइनस क्या प्लस होता जो भी साइन ए माइनस बी ठीक होता है ठीक है यह क्या हमारा है यह सूत्र है यह सुत्र में इसलिए बता रहा हूँ कि अगर आपको याद नहीं है तो याद कर लेजिए साइने प्लस भी कुश्टक में साइने मनस भी अब इसके जगह देखिए एक जगह क्या हमारा है टू यक्स है और बी की जगह क्या है यहाँ यहाँ यह साइने नहीं है और यहाँ भी है तो साइने कॉस भी है तो साइने प्लस भी हो जाएगा प्लस साइने मनस भी हो जाएगा ठीक है तो एक जगह टू एक जगह और बी की जगह क्या थ्री अक्स है तो यहाँ से मुही काम हम करेंगे तो यहां इसको हम लिख सकते हैं 2x प्लस 3x ठीक और यहां फिर प्लस 2x माइनस 3x क्यों लिख सकते हैं नहीं बताई अब लिख सकते हैं बिलकुल ठीक है तो यहां हमने लिख दिया किसके अधार पर जैसे यह सुत होता 2 sin A एक जगा क्या है? 2x है और 2 एक जगा क्या है? 3x है तो sin A प्लस B यानि 2x प्लस 3x पहले में प्लस है दूसरी में माइनस है माइनस हो गया अब इसको और भी आगी इस्टेप बढ़ाते हैं तो यह हो गया sin हमारे हैं 5x ठीक है? एक बड़ी दू का गुड़ा भी कर देते हैं और dx का भी तो यह हो गया और यहां क्या हो जाएगा? यह 3x ज्यादा है कम है तो यह माइनस हो जाएगा माइनस एक बटा दो यहां बचेगा यह sin A x dx ठीक है? यह हम यह हो गया अब हम क्या करेंगे? जब यहां sin 5 x यह dx आ गया और 1 by 2 sin x से dx आ गया तो यहां हम क्या करेंगे? एक मैं सुत्र बता दे रहा हम आपको बहुत आसानी से जब कभी sin A x dx का आउकलन करना हो तो एक कोई संख्या dx के फॉर्म में तो इसका हो जाएगा minus 1 by a cos A x dan it इसका ऐसे आप समागलन कर सकते हैं तो सेम होई फर्मूला यहां लगाएंगे यहां देखिए क्या है? एक जगा 5 एक बटा 2 ही है एक बटा 5 कर देंगे minus cos 5 x इसका एक बटा 2 minus इसका हैगा भी minus cos x ति हो जाएगा एक बटा 10 cos 5 x plus 1 by 2 cos x plus c इस प्रकार यह solution इसका यह solve होगी है तो ऐसे प्रस्ण को आप इसी प्रकार solve करेंगे यह हमारा question क्या होगया? solve होगया तो अब आईए अगले प्रस्ण में चलते हैं अगला प्रस्ण भी इसी तरह का प्रकार जो है बटा है तो वह प्रस्ण भी हम आपको बता दें example समझना बहुत जरूरी है बगर example की exercise में जाना क्या है समझी कि अब यहाँ हमको करना है क्या? समाकलन दिया है sin qx dx इसका समाकलन करना तीसरा है हम पर लाइए ठीक है तो अगर इसका हम समाकलन करेंगे तो क्या करेंगे आपको देखे sin qx का जो है formula जो है इसका समाकलन होता है यह जल्ली ठीक है अगर होता भी है तो बहुत बड़ा लंबा होता है और वह चीज नहीं है तो आप कैसी करेंगे तो यहां क्या सूत्र कि aż में होता हैthen कि अ hrub साइन 3x से बराबर क्या होता है 3 sin x माइनस 4 sin qx होता है होता है ना अब हमको चाहिए sin qx का value है तो sin qx 4 sin qx को इधर लाते हैं और इस वारे पद को उधर ले जाते हैं तो यह माइनस इधर आगात क्या हो जागा plus 3 sin x माइनस sin 3x हो गया, आब हूम क्या करेंगे हाँ से, ये Sign qyx का मान निकालना है, तो ये 4 सी इस में भाग हो जाएगा, क्यों? हो जाएगा ना? क्यों हो जाएगा? अब इस के जगह है, हम इसके जगह हैं, इसके जगए हम पूरा यह रखेंगे क्यों कि ने समाकलम मां रूरू उसका बदल दिया जाता है पर उसका मान के बदल से यह हो गया । ex sine 3 16 जो नीचे 4 इसको एक बड़ा 4 यहां ऐसे ले लेंगे ठीक है dx अब हम क्या करेंगे यहां एक बड़ा 4 का भी गुढ़ा करेंगे करते हैं तो 3 बड़ा 4 हो जाएगा sine x dx और dx का भी गुढ़ा कर रहें यहां भी करेंगे तो 1 बड़ा 4 इसका भी गुड़ा हो रहा है इसमें और dx का भी तो इसका गुड़ा हुआ था तीन करनम 3 बटा 4 sin x dx हो गया फिर minus plus का minus 1 बटा 4 समा कलम 3 dx हो गया ठीक है अब देखिए 3 बटा 4 हो गया अब sin x का उक्रण क्या होता है minus cos x होता है माइनस इसका बटा 4 है हमने फार्मूला भी बताया था कि इसका क्या हो जाएगा 1 बटा 3 माइनस आएगा तो माइनस यहां भी आएगा minus cos 3x ठीक यह हो जाएगा minus 3 बटा 4 cos x यह minus मैनस क्या हो जाएगा plus 1 बटा 12 cos 3x plus c इस प्रकार यह question solve हो गया ठीक है अब आते हैं इसी प्रकार प्रस्णावली साथ दर्नों तीन में मैंने कहा था जो है इसमें एक से 22 तक के प्रश्णों को प्रत्यक फलन का समाकलन के ज़िये कह रहा है प्रस्ण में तो पहला प्रस्ण क्या दिया है यह दिया है equation स्क्वायर 2x प्लस 5dx उपर लिखा है प्रश्ण में अब क्या हम लिखा है आप समन लेजिए एक से पाइस तक के प्रश्णों में परतेख प्रणन का समाकलन ज्याद कीए तो इसको समाकलन करना है अब देखिए स्क्वायर आ गया तो गवलानी की बात नहीं है आप क्या कर द गवं करने पर कि अगे तो यह टीक हो जाएगा यह 5 खॉस्टेंट है जीरू हजाएगा बराबर डी टी होजाएगा जीरू लिखेंगे लिए यानिह हम को चैएं टी इस कमां टो डी एक स्वरब हो जाएगा यहसी डीटी बर जाएगा हमने क्या किया यहां लेक्स इंतरट यह हो जाएगा इस तरह से sin square t dt by 2 इसको इधर एक बटादो को कर देंगे यह sin square t dt हो गया ठीक अब यह sin square t dt हो गया अब इसका देखिए समगल करेंगे तो हो पाएगा नहीं हो पाएगा हमको क्या करना पड़ेगा यह formula आप जानते होंगे कास 2t बरबर क्या हो जाएगा 1-2 sin square t होता है तो यहाँ अब यह वाला देखिए क्यों हमने यह लगाया क्योंकि देखिए sin square के form में हमको चाहिए तो sin square वाला लगाया सुत्र आप दिमाग अपकी दिमाग में इसा होगा क्यों है अब यह सुत्र लगा रहे है देखिए सुत्र इसलिए लगा रहे है कि जहां जैसे जैसकी ज़रुवत होती है काम उसी प्रकार करना पड़ता यह इसको धर लाएंगे 2 sin square t 1-cos 2t हो जाएगा ठीक है यह कह जाएगा cos 2t हो गया ठीक है अब यह sin square t का माल निकालेंगे 1-cos 2t बटा 2 हो जाएगा ने अब देखिए इसके जगा क्या हम रखेंगे यहां रख देंगे ठीक एक बटा दो तो यहां तो आया ही था अब यहां रखेंगे हम तो क्या होगा यहां से यह रख देंगे तो यह एक बटा दो तो पहले से था 1-cos 2t बटा 2 ठीक डीटी यहां डीटी ही है एक बटा ही हो जाएगा चार अब डीटी का गुड़ा करेंगे 1 डीटी हो गया फिर यहां से 1 बटा चार cos 2t देखिए इसमें गुड़ा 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 साइन एक बटा दू हो जाएगा हैं साइन टू टी यानि कुल मिला जुला करें आ जाएगा इसके का एक बटा चार टी एक बटा चार गुड़ एक बटा दू था साइन टू टी एक बटा चार टी एक बटा आठ साइन टू ती अब रग देंगे जो माने थे एक बटा चार T क्या माने थे 2X प्लस 5 देख लिजे भाई प्रस्न का क्या माने थे 2X प्लस 5 बरोड T माने थे रग देंगे 1 बटा 8 साइन 2 2X प्लस 5 यानि 1 बटा 4 2X प्लस 5 माइनस एक बटा 8 साइन 4X प्लस 25 दस प्लस C यह एंसर हो जाएगा ठीक है तो इस प्रकाइब वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक भी करिएगा वीडियो को खुब ज्यादा से ज्यादा से शेयर करिएगा ताकि जो है सबको जो है यह पूर्णूप से मिल से कि और सभी लोग बढ़ सकेने मस्कार दो तो धन्यवार